अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema, welcome back with another video of Gulberg Greens Islamabad. और आज के इस वीडियो में मैं आपको नाइट व्यू दिखाने की कोशिश करूंगा। अगर आप लेट से रात के टाइम ट्रैवल करते हैं from Gulberg to zero point, तो आपको एवरेज टाइम कितना लगता है और एवरेज जो डिस्टेंस होता है वो कितना होता है। डिस्टेंस तो आप वैसे भी गूगल अर्थ में मेजर कर सकते हैं। The distance around seventeen kilometre, Gulberg के गेट से लेके मेन जीरो पॉइंट तक सत्रह किलोमीटर बनते हैं और सत्रह किलोमीटर के साथ साथ जो आपको एवरेज टाइम लगता है जीरो पॉइंट तक, आज के वीडियो में वो एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा। क्योंकि आमतौर पे ये ख्याल किया जाता है Gulberg ग्रीन्स जो है वो जीरो पॉइंट से सबसे नज़दीकी जो बड़े ब्रांड की सोसाइटी है सबसे नज़दीकी Gulberg ग्रीन्स ही आती है। बड़े ब्रांड से मुराद अगर सेंटर सिटी में काउंट करें तो आपके पास डीएचए का ऑप्शन आता है, आपके पास बहरिया का ऑप्शन आता है, आपके पास Gulberg ग्रीन्स का ऑप्शन आता है और अभी आउटर स्कर्ट्स में बात की जाए तो आपको capital smart city और बी सेवनटीन का नाम आता है। बी सेवनटीन जो कि टेक्सला वाली साइड पे, तो उस तरह से वो मेन स्ट्रीम काउंट नहीं होता, लेकिन जो मेन स्ट्रीम काउंट होते हैं प्रोजेक्ट Islamabad के अंदर जो मेन तीन ब्रांड्स आते हैं उसमें Gulberg ग्रीन्स है, उसमें डीएचए है और उसमें आपका बहरिया टाउन है। Gulberg ग्रीन्स को अहमियत इसलिए भी हासिल है कि Gulberg Greens main zero point से हार्डली आपके तकरीबन दस से पंद्रह मिनट की ड्राइव पे है, depending on the situation of traffic, कि ट्रैफिक उस वक्त कितनी कंजस्टेड है या कितना फ्री रूट चल रहा है, तो उस लिहाज से आपको टाइम उस लिहाज से मैनेज होता है। जैसे ही शाम का टाइम है और इस वक्त जो ट्रैफिक है वो अपने पीक पे आपको वीडियो में नज़र भी आ रहा होगा। बाकी मैं अभी Islamabad हाईवे पे जाकर टाइम लैप्स ऑन कर दूंगा ताकि आपको बेटर अंडरस्टैंडिंग मिल सके कि एवरेज जो टाइम लगता है, डिस्टेंस लगता है, कितना लगता है और इसमें एवरेज आपको Gulberg ग्रीन्स प्रेफरेंस क्यों बनता है ब्रांड की सोसाइटी में। यानी अगर आपने लिविंग के पॉइंट ऑफ व्यू से सेंटर सिटी Islamabad को चूज़ करना हो तो आपके पास Gulberg ही ऑप्शन क्यों बनता है, वो एक्सप्लेन करूँगा। देखिए Islamabad में जब नाइनटीन फिफ्टी एट में Islamabad को कैपिटल बनाया गया था Islamabad पाकिस्तान का, तो उस वक्त Islamabad को जोन्स में डिवाइड किया गया था। C D A zone one, C D A zone two, C D A zone three, zone four और जोन फाइव। जोन वन में चूंकि सेक्रेटरीट से लेके एफ एट की प्रीमिसेस आती थी तो वहाँ पे सबसे पहले आबादी आई और जीरो पॉइंट को सेंटर पॉइंट रखा गया। कोई भी जो शहर प्लान्ड होता है उसका एक सेंटर पॉइंट ज़रूर होता है। जैसे कराची जो है वो प्लान्ड शहर नहीं है, पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है लेकिन प्लान्ड शहर नहीं है, तो उसका एक सेंटर पॉइंट कभी भी नहीं रखा गया कि तीन तलवार, दो तलवार, सदर बाज़ार या कोई भी ऐसा पॉइंट ऐसा नहीं है कि जिसको आप कह सकें सेंटर पॉइंट है। वहाँ से आप डिस्टेंस नोट करते हैं कि सोसाइटीज़ का डिस्टेंस, जो नियर बाई सोसाइटीज़ हैं उसका डिस्टेंस क्या है, उसकी बेस पे उसका रेट होता है सोसाइटी का। और Islamabad चूँकि एक प्लान्ड शहर था, Islamabad को नाइनटीन फिफ्टी एट में जब कैपिटल बनाया गया था तो उसकी प्रॉपर प्लानिंग की गई थी। जोन वन के अंदर पचास हज़ार कनाल एरिया था जिसमें आपका स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, हॉस्पिटल सब कुछ शामिल था। फिर सी डी ए जोन टू था, उसमें एफ एट से लेकर जी पंद्रह तक सेम उसी तरह पचास हज़ार कनाल में स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, हॉस्पिटल सब कुछ शामिल था। फिर जोन थ्री आपका था मनाल, शकरपड़ियाँ, बारह का छतर पार्क, वहाँ पे भी इस तरह तैंतीस हज़ार दो सौ कनाल। तो Islamabad का जो मास्टर प्लान था वो था एक लाख तैंतीस हज़ार दो सौ कनाल, उसमें Islamabad को प्लान किया गया था C D A zone one two three की फॉर्म में।
बाद में लेटेस्ट स्टेज में जब परवेज़ मुशर्रफ के दौर में मजीद Islamabad का प्लान को जो था वो 2002 2003 में रिवाइज़ किया गया, तो सीडीए के जोन फोर और जोन फाइव भी इसमें ऐड किए गए थे। जोन फोर आपका फैज़ाबाद से लेकर चक शहजाद, ये जोन फोर बनता है, और जोन फाइव आपका फिर इसी तरह आगे एक्सटेंड करते हैं डी एच ए फाइव तक जाके जोन फाइव की प्रीमिसेस बनती हैं। अब मैं आपको जोन्स का इतना जिक्र क्यों कर रहा हूँ इस वीडियो में, वो इसलिए कि जोन जो होते हैं उसमें आपकी कंस्ट्रक्शन के बायलॉज का फ़र्क आता है। For example zone one, zone two, zone three, zone four, zone five में सब में कंस्ट्रक्शन के बायलॉज डिफरेंट है। जोन फोर की अगर बात करें जिसमें चक शहजाद आता है, फैज़ाबाद आता है और Gulberg ग्रीन्स आता है, तो जोन फोर में आपके बायलॉज कहते हैं कि आपने प्लॉट की ट्वेंटी एटी रेशो रखनी है कंस्ट्रक्शन की, यानी अगर आपका प्लॉट है एक कनाल का तो आपने बीस मरले पे उसमें से बीस मरले में से तकरीबन आपने सॉरी अगर आपका प्लॉट है चार कनाल या पाँच कनाल का तो ट्वेंटी परसेंट कवर करना है और आपने एटी परसेंट खाली छोड़ना है। जो Gulberg ग्रीन्स में आपको मिलता है कि अगर आप प्लॉट लेते हैं दस कनाल का तो आपको घर बनाने की इजाज़त तकरीबन दो कनाल पे होती है और बाकी आपने एरिया ओपन स्पेस छोड़ना होता है। ये बायलॉज कहते हैं कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी के। Same goes for zone five. Zone five में बायलॉज डिफरेंट होते हैं, उल्टे होते हैं, यानी कि आपने एट्टी ट्वेंटी की रेशियो रखनी होती है, एटी परसेंट कवर्ड एरिया और ट्वेंटी परसेंट ओपन एरिया, और जोन फोर में ट्वेंटी परसेंट कवर्ड एरिया और एटी परसेंट ओपन एरिया। तो सी डी ए जोन फोर और जोन फाइव जिस पॉइंट पे आके मैच होते हैं उस पॉइंट का नाम है Gulberg Islamabad, जिसमें Gulberg ग्रीन्स है और Gulberg रेजिडेंशिया है। तो उसमें आप एवरेज का टाइम निकाल सकते हैं कि एवरेज टाइम फ्रेम क्या बनता है। इस वक्त मैं कुराल चौक क्रॉस किया और प्रीवियसली कुराल चौक जो था Islamabad का सबसे ज़्यादा बिजिएस्ट एरिया काउंट होता था। उसकी वजह ये थी कि कुराल चौक पे एक बहुत फेमस इशारा था जिसके राइट साइड में आप पिंडी की तरफ जाते हैं तो बेनज़ीर भुट्टो एयरपोर्ट था वहाँ पे। अभी चूंकि कुराल चौक जो है वो सिग्नल फ्री हो चुका है तो आप कुराल चौक बड़े ईजिली क्रॉस कर लेते हैं। और कुराल चौक से तकरीबन 2.4 किलोमीटर आगे आपके Gulberg ग्रीन्स की जो मेन डेडिकेटेड इंटरचेंज है Islamabad एक्सप्रेस वे पे वो मिल जाती है। याद रहे कि Gulberg ग्रीन्स जो है ये intelligence bureau employees cooperative housing society का प्रोजेक्ट है। तो आप जब भी प्रॉपर्टी कहीं बाय करते हैं तो आप देखते हैं कि आप मेन चीज़ें तीन देखते हैं कि उसका लोकेशन क्या है, उसका डेवलपर कौन है, उसकी प्राइसेस क्या है। तो Gulberg ग्रीन्स को जब लॉन्च किया गया था इनिशियली तो चार कनाल का प्लॉट यहाँ पे सवा करोड़ की प्राइस का मिलता था। आज वही प्लॉट आपको तकरीबन नौ करोड़ की प्राइस का मिलता है और इसमें ज़्यादा टाइम नहीं गुजरा, 2012 से लेकर 2015 तक Gulberg ग्रीन्स को इंस्टॉलमेंट पे सेल किया गया था। तो 2012 से अगर हम 2022 काउंट करें तो 10 साल में आप टाइम फ्रेम काउंट कर लें। अगर आपने 15 में अपनी इंस्टॉलमेंट्स पूरी की हैं तो सात साल बाद जो सवा करोड़ का प्लॉट था आज की डेट में आपका छः या सात गुना ऊपर जाके तकरीबन उसकी वर्थ आठ से नौ करोड़ हो गई है, depending on the location of plot. तो ये ओवरऑल Gulberg ग्रीन्स की लोकेशन की बात हो गई। ये रात के वक्त सारा मंजर आपको दिखाने का मकसद ये था कि अगर आप Gulberg ग्रीन्स में जो नया ब्लॉक लॉन्च हुआ एग्जीक्यूटिव टू ब्लॉक, उसमें अगर पाँच मरला दस मरला या कनाल को प्लॉट एक्सपेक्ट करें, बाय करेंगे और रहेंगे यहाँ पे, तो आपके लिए ये चीज़ें जानना बहुत ज़रूरी है कि आपका डाउनटाउन Islamabad से डिस्टेंस कितना बनता है।
मैंने वीडियो के स्टार्ट में बात की थी, तकरीबन सत्रह मिनट का आपका सत्रह किलोमीटर का डिस्टेंस है और डिपेंडिंग ऑन ट्रैफिक अगर रोड खाली है, लेट्स से आमतौर पे जुम्मे का टाइम भी होता है या आमतौर पे वीकेंड्स भी होता है कि रोड्स खाली होते हैं, वीकेंड्स पे, ईद पे, जुम्मे पे और इस तरह रूटीन कम्यूट के टाइम पे रोड बिल्कुल Islamabad एक्सप्रेस वे खाली होता है, तो आप पाँच सात मिनट दस मिनट में आप बिल्कुल ईजिली ज़ीरो पॉइंट पे पहुँच जाते हैं। कीपिंग इन माइंड कि आप गाड़ी की स्पीड को less than hundred kilometre per hour पे रखें। अगर आप इस चीज़ को देखते हैं कि अगर आप लेट से जी लेट आवर्स में जाते हैं, जैसे रात को लेट नाइट दस ग्यारह बारह बजे, तब भी आपकी कम्यूट ईजी होती है। लेकिन पीक आवर्स जो होते हैं, फॉर एग्जांपल आप सुबह नौ दस बजे, क्योंकि जितना डीएचए से लेके डीएचए हो गया, पीडब्ल्यूडी हो गया, नेवल एंकरेज हो गया, इस तरह की जितनी सोसाइटीज़ हैं, जब उनसे आप ट्रैवल करते हैं टुवर्ड्स ज़ीरो पॉइंट, तो आपको जो सबसे मेन प्रॉब्लम ये आता है कि आपका डिस्टेंस तो वही होगा सताईस अट्ठाईस किलोमीटर, लेकिन चूँकि ट्रैफिक ज़्यादा होती है तो आपको टाइम बहुत ज़्यादा लगता है। तो सुबह के टाइम ये होता है कि जब ग्यारह बजे या दस बजे, तो मोस्टली लोग ज़ाहिर सी बात है डाउनटाउन Islamabad में दफ्तरों के लिए जाएंगे। दफ्तरों से मुराद है कि किसी का अगर बिजनेस, मैं अपनी एग्जाम्पल देता हूँ कि मुझे अगर जाना है Islamabad में तो मेरा ब्लू एरिया में हेड ऑफिस है, तो मुझे ब्लू एरिया में जाने के लिए हमेशा ये रोड Islamabad एक्सप्रेस वे से गुजरना पड़ेगा। तो अगर मैं सुबह नौ दस बजे गुजरूंगा तो मेरी तरह के बहुत सारे लोगों ने दफ्तर जाना होगा अपने, तो वो बहुत पीक आवर्स होते हैं। सेकंड पीक आवर्स जो दिन के वक्त आते हैं वो ये आते हैं कि स्कूल और कॉलेज जब छुट्टियाँ होती हैं, फॉर एग्जांपल सिर्फ बीकन हाउस स्कूल है या डिफरेंट बड़े स्कूल्स हैं जो डाउनटाउन Islamabad में वाक़ हैं, तो जब वहाँ से वापस ट्रैवल करते हैं आप स्कूल से आते हुए, तो आपको इस जो रोड की राइट साइड है उस पर कम्यूट बहुत बिजी मिलता है। और थर्ड टाइम जो होता है वो ऑफिस के क्लोजिंग आवर्स होते हैं, जैसे गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ जो हैं वो चार बजे उनका ऑफ हो जाता है, या कुछ का पाँच बजे, और प्राइवेट एम्प्लॉयज़ जो होते हैं उनका छः बजे के आसपास ऑफ हो जाता है। तो चार से लेके साढ़े सात आठ बजे की जो ब्रैकेट होती है वो Islamabad हाईवे पे कम्यूट करने में शायद आपको घंटे से ज़्यादा का टाइम लग जाता है, कीपिंग इन माइंड कि वो टाइम जो है वो किस वक्त का है। अगर आप रूटीन में देखें डिस्टेंस ज़्यादा नहीं है, सत्रह किलोमीटर अगर गाड़ी सात की साठ की स्पीड पे चलाएँ तो आपके लिए टोटल डिस्टेंस बनता है सत्रह मिनट का, और अगर गाड़ी हंड्रेड की स्पीड पे चलाएँ तो आठ साढ़े आठ नौ मिनट कर लें, वो आप पर मिनट आप टाइम निकाल लें तो आपको उससे आइडिया मिल जाएगा कि ओवरऑल इस तरह कम्यूट में क्या चीज़ें मद्देनज़र रखने के लिए ज़रूरी होती हैं। तो जैसे अभी रात का टाइम है, पीक आवर्स हैं, तो मैंने बस बीच में जितनी फुटेज है वो मोस्टली ये की है कि मैं डायरेक्ट वीडियो बनाऊँ, साथ साथ मैं वॉइस ओवर देता जाऊँ ताकि आपको एक आइडिया मिल सके कि ओवरऑल कम्यूट करने के लिए कि यहाँ से आपको एवरेज टाइम रात के वक्त, ये इस वक्त जो टाइम है तकरीबन सात सवा सात बजे का टाइम है शाम का, तो सात सवा सात बजे ट्रैफिक का कम्यूट क्या होता है। ये वाली साइड फिर भी थोड़ी ईजी है, राइट साइड अगर आप आ रहे होते, यानी शाम को जब ऑफिस आवर्स ख़त्म होते हैं तो राइट साइड Islamabad हाईवे की बहुत ज़्यादा कॉम्पैक्ट होती है, बहुत ज़्यादा बिजी होती है। उसकी वजह यह है कि सारे ऑफिस से लोग अपने घरों की तरफ वापस जा रहे होते हैं, उनकी लिविंग जो है वो P W D, naval anchorage, Gulberg Greens, इसके अलावा आगे जाके बात करें तो डिफरेंट सोसाइटीज़ बनती हैं जहाँ पे उनकी लिविंग है, जहाँ पे Islamabad का मोस्टली जो तबका है वो आबाद है। जो सी डी ए सेक्टर्स हैं वहाँ पे आपको मोस्टली अल्ट्रा रिच और रिच लोग मिलेंगे, क्योंकि अगर आप एक अरब के घर में रह रहे हैं तो आपको फिर कम्यूट का प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं होना चाहिए, क्योंकि आपके पास इतने रिसोर्सेज होते हैं कि आप ऐसी जगह पर रह सकते हैं जहाँ पे आप पैदल वॉकिंग डिस्टेंस पे डाउनटाउन Islamabad में जा सकें। तो अब इस वक्त आ गए हम फैज़ाबाद के पॉइंट पे, और फैज़ाबाद का जो पॉइंट है वो बड़ा फेमस है। आपने अगर आप पाकिस्तान में कहीं से भी ये वीडियो देख रहे हैं तो आपको ये वाला पॉइंट का लाजमी पता होगा, Islamabad के किसी पॉइंट का पता हो या ना हो, इस पॉइंट का लाजमी पता होगा। उसकी वजह ये है कि जब भी कोई मजहबी जमात Islamabad में धरना देने की कोशिश करती है या लॉकडाउन की कोशिश करती है, तो सबसे पहले जिस पॉइंट को जाम किया जाता है उस पॉइंट का नाम है फैज़ाबाद। कोई भी सियासी जमात, it could be PTI, it could be PMLN, it could be PPP, it could be any political party, जब भी उन्होंने Islamabad के अंदर अपने एहतजाज रिकॉर्ड करवाना होता है या प्रोटेस्ट करना होता है, तो Islamabad में जो सबसे पहला पॉइंट चूज़ किया जाता है वो किया जाता है आपका फैज़ाबाद। उसकी वजह ये है कि फैज़ाबाद में तमाम जो रावलपिंडी और Islamabad की ट्रैफिक है वो Islamabad हाईवे में फैज़ाबाद के पॉइंट पे आके मर्ज होती है। तो मर्ज होने से मुराद है किसी ने पिंडी में रहता है, कोई इंडिविजुअल मरी रोड पे या कहीं भी रहता है शमशाबाद में, तो अगर उसने रवात जाना है तो उसने Islamabad हाईवे पे आना है और यहाँ से पीछे की तरफ ट्रैवल करना है रवात की तरफ। और किसी ने इसी जगह शमशाबाद में रहता है या कहीं वारिस खान में रहता है, कहीं जहाँ भी रहते हैं पिंडी में, सदर में रहते हैं, तो आपने पहले Islamabad हाईवे पे आना है और फिर आपने डाउनटाउन कम्यूट करने के लिए लेफ्ट साइड पर ट्रैवल करना है। तो ये आपका ओवरऑल जो है काफ़ी ज़्यादा कलीदी पॉइंट बनता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है कि Islamabad हाईवे पे जो फैज़ाबाद का पॉइंट है वो चौक हो जाता है। Even though signal free corridor के बावजूद शाम को जब आप ऑफिस जाते हैं या आते हैं, आपको इन एनी केस यहाँ पे सुबह ट्रैफिक, सुबह भी ट्रैफिक मिलती है और शाम को भी मिलती है। तो ये सबसे ज़्यादा वो कलीदी पॉइंट बनता है। अभी जिस पॉइंट से मैं गुजर रहा हूँ, मेरे लेफ्ट साइड पे जो है वो आई एट का सेक्टर है और राइट साइड पे मेरे एच एट और आई एट का सेक्टर है और राइट साइड पे मेरे परेड ग्राउंड, शकरपड़ियाँ परेड ग्राउंड है। जो आप आमतौर पर तेईस मार्च की परेड देखते हैं वो इसी जगह पे होती है राइट साइड पे, और लेफ्ट साइड पे Islamabad में आई एट का सेक्टर है। तो Islamabad में आई एट में भी प्रॉपर्टीज़ काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव काउंट होती है और काफ़ी ज़्यादा लग्जरी काउंट होता है, क्योंकि ये सी डी ए सेक्टर्स में आता है और यहाँ से डाउनटाउन जो ज़ीरो पॉइंट है वो बिल्कुल नियर बाई डिस्टेंस पे हार्डली फोर से फाइव किलोमीटर के डिस्टेंस पे आपको ज़ीरो पॉइंट मिल जाता है। इस वक्त मैंने आई एट को क्रॉस कर लिया है। परेड लेन, परेड लेन जो कह लें आपको परेड ग्राउंड है या परेड लेन कह रहा हूँ, परेड लेन तो चूँकि पिंडी में है, परेड ग्राउंड जो है इसको अगर आप क्रॉस करें तो आगे आपके पास जो ऑप्शन आता है वो ज़ीरो पॉइंट बिलो आपको विजिबिलिटी सामने से नजर आने लग जाती है कि ज़ीरो पॉइंट इतने नियर बाई डिस्टेंस पे है। अब ज़ीरो पॉइंट की भी एक जिस तरह फैज़ाबाद के पॉइंट पे ट्रैफिक की कंजेशन होती है at some times, reason is कि वो दो शहरों की ट्रैफिक वहाँ कम्यूट करती है। कश्मीर पॉइंट पे भी इस तरह ज़ीरो पॉइंट पे भी, क्योंकि कश्मीर हाईवे, श्रीनगर हाईवे और Islamabad हाईवे में ट्रैफिक को आपस में मर्ज होते हैं, तो यहाँ पे भी आपको काफ़ी ज़्यादा रश आवर्स में टफ टाइम मिलता है। रीज़न इज़ कि जो पेशावर वाली साइड से ट्रैफिक आती है, पेशावर, अटक, टेक्सला, एबटाबाद और इवन स्वाबी, नौशहरा, इन साइडों से जो ट्रैफिक आती है Islamabad के अंदर दाखिल होती है और उसने Islamabad हाईवे ब्लड से कहीं भी जाना है, डाउनटाउन Islamabad जाना है या उसने फैज़ाबाद या रवात वाली साइड पे जाना है, तो इसी पॉइंट पे आके वो कम्यूट करेंगे। तो एवरेज डिस्टेंस जो मैंने आपको शुरू में वीडियो को बता दिया था तकरीबन सत्रह किलोमीटर, और एवरेज अगर Gulberg के मेन Islamabad जो जहाँ पे आपका बना हुआ है Gulberg का मेन इंटरचेंज, वहाँ से चौदह किलोमीटर, और Gulberg में मेन जहाँ से Gulberg की प्रीमिसेस स्टार्ट होती हैं वहाँ से तकरीबन सत्रह किलोमीटर का डिस्टेंस है ज़ीरो पॉइंट का। और इस वक्त ज़ीरो पॉइंट जो है वो बिल्कुल मैंने वो कंप्लीट वीडियो में एक्सप्लेन कर दिया है कौन सी साइड पे किस तरह की ट्रैफिक लोकेशन होती है। तो ये थी ओवरऑल आज की video. So viewers this was it from today. अगर आपको Gulberg ग्रीन्स या Gulberg रेजिडेंशिया में कुछ भी तरह की प्लॉट की मालूमात चाहिए हो तो दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें W W W dot Makaan solution dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।